नमस्कार, स्वागत है फटाफट ताज़ा तरीन बड़ी खबरों के साथ। दोस्तों आज की सबसे पहली और बड़ी खबर आ रही है, लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए और साथ ही बेल के आइकन को दबाइए ताकि हमारे आने वाले सभी लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों आज की पहली और बड़ी खबर आ रही है।
खबर है झारखंड के शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने कहा, 5 साल के दौरान पारा शिक्षकों पर दर्ज सभी केस वापस ले सरकार। दोस्तों बड़ी खबर निकल कर आ रही है। शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने कहा है कि पारा शिक्षकों पर दर्ज सभी केस जनहित में वापस होने चाहिए। शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने शुक्रवार को मुख्यमंत्री hemant soren को एक पत्र भेजा है। शिक्षा मंत्री ने अपने पत्र में लिखा है कि पिछले 5 वर्षों के दौरान पारा शिक्षकों की ओर से अपनी मांगों को लेकर विभिन्न मौकों पर धरना प्रदर्शन किया जाता रहा है। इस दौरान प्रशासन ने आंदोलनकारी पारा शिक्षकों के खिलाफ झारखंड राज्य के विभिन्न थानों में प्राथमिकी दर्ज की है। जनहित में आंदोलनकारी पारा शिक्षकों के विरुद्ध दर्ज प्राथमिकी को वापस लिया जाना चाहिए। आपको बता दें कि विभिन्न आंदोलनों के दौरान करीब 400 पारा शिक्षकों पर मुकदमे दर्ज हुए हैं, जिन्हें हटाने के लिए पारा शिक्षक लगातार दबाव डाल रहे थे। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के इस मामले को लेकर सरकार पूर्व की सरकार के अलावा वर्तमान सरकार से भी कई बैठकों में यह मांग दोहरा चुका था। आपको बता दें कि शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने केस वापस लेने का आश्वासन भी दिया था। शिक्षा मंत्री ने पिछले 5 साल के दौरान पारा शिक्षकों पर हुई सभी प्राथमिकियां वापस लेने का आग्रह किया है। दोस्तों बड़ी खबर निकल कर आ रही है, लाखों पेंशन धारकों को सरकार ने दी ये सौगात। जी हां, सरकार ने केंद्रीय पेंशन धारकों को लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने के नियमों में ढील दे दी है। अब कोई भी केंद्रीय पेंशन धारक 31 दिसंबर 2020 तक लाइफ सर्टिफिकेट जमा कर सकता है। केंद्र सरकार के अंतर्गत आने वाले सभी पेंशन धारकों को अपना पेंशन जारी रखने के लिए हर साल नवंबर महीने में लाइफ सर्टिफिकेट जमा करना पड़ता है। कोरोना वायरस महामारी को देखते हुए सरकार ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए इस नियम में छूट दे दी है। सरकार ने कहा है कि इस साल सभी पेंशन धारक 1 नवंबर से लेकर 31 दिसंबर तक 2 महीनों के बीच कभी भी लाइफ सर्टिफिकेट जमा कर सकते हैं। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने इस बारे में शुक्रवार को जानकारी दी है। सरकार के आधिकारिक बयान में कहा गया कि 80 साल से ज़्यादा उम्र के पेंशन धारक 1 अक्टूबर से लेकर 31 दिसंबर 2020 के बीच अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा कर सकते हैं। इस दौरान सभी पेंशन धारकों को पेंशन डिसबर्सिंग अथॉरिटीज द्वारा अबाध्य रूप से पेंशन जारी होता रहेगा।
खबर है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, मार्कशीट बन गई मानसिक प्रेशर शीट, बच्चों का परीक्षा से न करें मूल्यांकन। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिक्षा को स्कूलों की चारदीवारी से बाहर निकालने की वकालत की है। उन्होंने कहा है कि जब शिक्षा को आसपास के परिवेश से जोड़ दिया जाता है तो उसका प्रभाव विद्यार्थी के पूरे जीवन पर पड़ता है, पूरे समाज पर भी इसका असर होता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंक और मार्कशीट यानी अंक पत्र से विद्यार्थियों की प्रतिभा को मापने को अनुचित बताया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि एक टेस्ट एक मार्कशीट क्या बच्चों के सीखने की, उनके मानसिक विकास की पैरामीटर हो सकती है। आज सच्चाई यह है कि मार्कशीट मानसिक प्रेशर शीट बन गई है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि पढ़ाई से मिल रहे इस तनाव से अपने बच्चों को बाहर निकालना राष्ट्रीय शिक्षा नीति का प्रमुख उद्देश्य है। परीक्षा इस तरह से होनी चाहिए कि छात्रों पर इसका बेवजह दबाव न पड़े। कोशिश ये होनी चाहिए कि केवल एक परीक्षा से विद्यार्थियों को मूल्यांकन न किया जाए। खबर है, OTP के बिना भी आपके अकाउंट से गायब हो सकते हैं पैसे, साइबर क्रिमिनल्स ले रहे हैं इन ऐप का सहारा। दोस्तों, आजकल फ़ोन और इंटरनेट बैंकिंग के बढ़ते इस्तेमाल की वजह से तरह तरह के साइबर क्रिमिनल्स सामने आ रहे हैं। अभी तक बैंक की ओर से सलाह दी जाती थी कि आप किसी भी अनजान व्यक्ति से अपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड का पिन नंबर या OTP share ना करें, इससे आपके बैंक खाते से कोई पैसा नहीं निकाल पाएगा। लेकिन साइबर अपराधियों ने अब एक नया तरीका निकाल लिया है जिसमें बिना OTP के भी आपके खाते से पैसे उड़ाए जा सकते हैं। शातिर आर्थिक अपराध इन दिनों इस तरह के क्राइम को अंजाम दे रहे हैं। ऐसे अपराधी आपको फ़ोन करके आपको किसी तरह की मदद का ऑफर करते हैं। इसी बहाने आपके फ़ोन या लैपटॉप में किसी तरह की ऐप इंस्टॉल करवाते हैं। बस फिर क्या, पल भर में आपकी बैंक से जुड़ी तमाम जानकारी चुरा कर आपको चूना लगा दिया जाता है। खबर है, आज से चलेगी शताब्दी हमसफ़र सहित ये 80 स्पेशल ट्रेनें, तत्काल टिकटों की बुकिंग शुरू। दोस्तों, यात्रियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। भारतीय रेलवे शनिवार यानी 12 सितंबर को 80 स्पेशल ट्रेनें चलाने जा रहा है, जिसमें Shatabdi express, Humsafar express, AC special ट्रेनें पटरी पर दौड़ने लगेगी। इन ट्रेनों के लिए बुकिंग शुरू हो चुकी है। वहीं इन ट्रेन तत्काल बुकिंग भी शुरू हो गई है। 80 स्पेशल ट्रेनों की रिजर्वेशन शुरू हो चुकी है। इन ट्रेनों के लिए 10 सितंबर से टिकटों की बुकिंग शुरू कर दी गई है। साथ ही 11 सितंबर से रेलवे ने इस स्पेशल ट्रेनों के लिए तत्काल बुकिंग भी शुरू कर दी है। आप IRCTC की वेबसाइट या फिर PRS counter से तत्काल टिकट बुक कर सकते हैं। तत्काल टिकट बुक करने का समय तय होता है। इसकी बुकिंग 10 बजे से शुरू होती है। AC bogie के लिए टिकटों की बुकिंग 10 बजे शुरू होती है, जबकि नॉन AC class के लिए बुकिंग 11 बजे से शुरू होती है। दोस्तों, बड़ी खबर निकल कर आ रही है। JEE mains result घोषित, 24 बच्चों ने हासिल किए 100%। जी हाँ, शुक्रवार को जेईई मेंस के नतीजे जारी कर दिए गए। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी NTA ने अपने आधिकारिक वेबसाइट पर जेईई मेन के नतीजों की घोषणा कर दी है। रिजल्ट के मुताबिक 24 बच्चों ने 100 परसेंटाइल प्राप्त किए हैं। आपको बता दें कि ये इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा कोरोना महामारी को देखते हुए 2 बार स्थगित की गई थी। PTI की खबर के मुताबिक 100 परसेंटाइल स्कोरर सबसे अधिक तेलंगाना में है। वहां 8 बच्चों ने पूरे अंक हासिल किए हैं। उसके बाद दिल्ली का स्थान है, जहां 5 बच्चों ने पूर्णांक हासिल किए हैं। राजस्थान के 4 बच्चों ने 100 परसेंटाइल हासिल किया है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश में 3, हरियाणा में 2 और गुजरात महाराष्ट्र में एक एक बच्चे ने 100 परसेंटाइल स्कोर किया है। इंजीनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा जेईई मेंस का आयोजन कोरोना महामारी के मद्देनज़र कड़े सावधानियों और सोशल डिस्टेंसिंग के उपायों के बीच 1 से 6 सितंबर तक किया गया था। देश भर के परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थियों के अलग प्रवेश और निकास गेट पर सैनिटाइजर, मास्क का वितरण और उम्मीदवारों के बीच दूरी बनाए रखने के साथ कतार लगवाई गई थी। दोस्तों, बड़ी खबर निकल कर आ रही है। झारखंड उपचुनाव दुमका बेरमो में अक्टूबर नवंबर के बीच हो सकता है मतदान। दोस्तों, चुनाव आयोग ने झारखंड में जल्द ही उपचुनाव की तारीख जारी करने के संकेत दिए हैं। राज्य विधानसभा की 2 खाली सीटों दुमका और बेरमो उपचुनाव के मतदान 26 अक्टूबर से 10 नवंबर के बीच कराने की तैयारी की जा रही है। चुनाव आयोग के अनुसार अगले सप्ताह कभी भी उपचुनाव की तारीखों की घोषणा हो सकती है। यह घोषणा बिहार विधानसभा चुनाव के साथ ही होगी। मुख्यमंत्री hemant soren ने दुमका सीट खाली किया है। 2019 के विधानसभा चुनाव में इस सीट पर hemant soren और डॉक्टर लुइस मरांडी के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिला था। डॉक्टर लुइस मरांडी रघुवर सरकार में मंत्री भी रही हैं। hemant soren ने इस सीट पर 13,000 से अधिक वोटों से जीत दर्ज की थी। हालांकि hemant soren दुमका के मुकाबले बरहेट सीट अधिक वोटों के अंतर से जीते, इसलिए उसी सीट को अपने पास रखा है। खबर है, अब घर बैठे आपको मिल जाएगी ई पॉलिसी। IRDAI ने बीमा कंपनियों को दी इजाज़त। दोस्तों, बीमा क्षेत्र के नियामक IRDAI ने साधारण और स्वास्थ्य बीमा कंपनियों को अब पॉलिसी इलेक्ट्रॉनिक रूप में जारी करने की अनुमति दे दी है। IRDAI के एक वरिष्ठ अधिकारी ने शुक्रवार को इसकी जानकारी देते हुए कहा कि भविष्य में बीमा पॉलिसी को इलेक्ट्रॉनिक रूप में जारी करने का ही नियम बन जाएगा। भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण के गैर जीवन बीमा सदस्य TL Alamelu ने उद्योग जगत के एक कार्यक्रम में कहा कि बीमा क्षेत्र में पॉलिसी धारकों और अन्य संबद्ध पक्षों के मामले में काफ़ी कुछ किए जाने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा, जहां तक नियामक की बात है, अभी काफ़ी काम किए जाने हैं। हम लगातार यह देख रहे हैं कि क्या किए जाने की आवश्यकता है। केवल पॉलिसी धारकों के लिए ही नहीं, बल्कि बीमा क्षेत्र से जुड़े सभी पक्षों के मामले पर हम गौर कर रहे हैं। कुछ कदम जो हमने उठाए हैं वह स्वास्थ्य बीमा क्षेत्र से जुड़े हैं। अलामेलू ने उद्योग संगठन एसोचेम द्वारा नेशनल ई सबमिट Health insurance under Covid attack को संबोधित करते हुए कहा कि कल आप सभी ने देखा होगा कि अब हम बीमा कंपनियों को प्रस्ताव के रूप में ई पॉलिसी जारी करने की अनुमति दे रहे हैं। मेरा मानना है कि यह समय की ज़रूरत है। धीरे धीरे इसमें मध्यवर्ती इकाइयों, एजेंटों और पॉलिसी धारकों के बीच दूरी रहकर ही काम करने का माहौल बनेगा। खबर है, भारत चीन बॉर्डर के पास गांव होने लगे खाली, जानिए क्या है वजह। दोस्तों, भारत चीन सीमा से लगे गांव खाली होने लगे हैं। ग्रीष्मकालीन प्रवास पर उच्च हिमालयी क्षेत्रों में जाने वाले ग्रामीणों की वापसी का सिलसिला शुरू हो गया है। 15 अक्टूबर तक सीमा से लगे गांव पूरी तरह खाली हो जाएंगे। सीमा के ये प्रहरी अब अगले कुछ महीने तक घाटी वाले क्षेत्रों में बने अस्थायी घरों में रहेंगे। पिथौरागढ़ में मुनस्यारी और धारचूला के घाटी वाले क्षेत्रों से हर साल करीब 30 गांवों के 6000 से अधिक लोग उच्च हिमालयी क्षेत्रों में खेती करने के लिए जाते हैं। इसी खेती से अधिकांश ग्रामीणों की आजीविका चलती है। प्रवास के दौरान ग्रामीण जम्बू, गंधरायणी, छिपीकोट काला जैसी जड़ी बूटियों का उत्पादन करते हैं। आलू भी यहाँ बड़ी मात्रा में उगाया जाता है। निचले इलाकों में इनकी बढ़िया कीमत मिलती है और इससे ही इनकी आजीविका चलती है। प्रवास पर जाने वाले ग्रामीण सेना के असल साथी भी हैं। इनकी मौजूदगी से सेना को बड़ी मदद मिलती है। साल 1962 में भारत चीन विवाद में भी ग्रामीणों ने सेना को बड़ा सहयोग किया था। आज भी सेना का सामान ढोने से लेकर कई प्रकार के सहयोग ग्रामीण करते हैं। आमतौर पर 15 मार्च के बाद ग्रीष्मकालीन प्रवास शुरू होता है और 15 अक्टूबर तक लोग वापस लौट आते हैं।